नमस्कार दोस्तों, एम एल डॉट कॉम पर आपका स्वागत करते हैं और मैं हूं आपका साथी प्रदीप सचदेवा। हरियाणा के कैबिनेट मंत्री Anil Vij ने आज एक ट्वीट किया है। उन्होंने कहा है कि charkhidadri के गांव बलाली में स्टेडियम भी बनेगा और एसी हाल भी बनेगा, जिसमें कुश्ती की प्रैक्टिस करने की पूरी व्यवस्था होगी। आखिर विज साहब ने ये ट्वीट क्यों किया? इसके पीछे की बात यह है कि पिछले कुछ दिनों से ये चर्चा चल रही थी कि जो स्टेडियम और एसी हाल बनाने का प्रोजेक्ट था, इसे रद्द कर दिया गया है, इसे विड्रा कर लिया गया है सरकार द्वारा। कहा यह जा रहा था क्योंकि फोगाट बहनों ने, जो अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त हैं महिला कुश्ती में और जिनके पिता mahavir phogat भी अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त हैं और उन्हें द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है, इस पूरे परिवार ने जननायक जनता पार्टी को ज्वाइन कर लिया था, जिस करके सरकार ने उस प्रोजेक्ट को ही वापस ले लिया जिसकी घोषणा सरकार ने खुद की थी। 2016 में एक जनसभा हुई थी बलाली गांव में, जहां पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने यह घोषणा की थी, क्योंकि उससे पहले बहुत ज़्यादा चर्चित हो चुकी थी ये फोगाट बहनें। उनकी चर्चा का कारण था बॉलीवुड की फिल्म दंगल, आमिर खान ने जो फिल्म बनाई थी, और उन्होंने इन्हीं को केंद्र बिंदु बनाकर इन्हीं बहनों को और उनके पिता mahavir phogat को उनका पूरा जैसे एक जीवन चित्र ही खींच दिया था फिल्म में, और बहुत चर्चित रही थी फिल्म पूरी दुनिया में जिसकी चर्चा हुई, और हरियाणा की कुश्ती की भी चर्चा पूरी दुनिया में उस फिल्म के कारण हुई। और उस फिल्म के कारण जैसे ही ये चर्चा में आए फोगाट जी और उनकी बेटियां, तो हरियाणा के मुख्यमंत्री ने कहा कि ये बहुत गौरव की बात है, हम इस गांव में ऐसी व्यवस्था करेंगे कि सबको साधन मिले बच्चों को कुश्ती की प्रैक्टिस करने का। हम इस गांव में एक स्टेडियम बनाएंगे और एक एसी हाल भी बनाएंगे जिसमें कुश्ती की प्रैक्टिस बच्चे कर पाएं। इस घोषणा के साथ ही इस प्रोजेक्ट पर काम शुरू हो गया था। काम अभी कागजों में ही चल रहा था। 2016 से लेकर हम 2019 के फरवरी महीने में खड़े हैं, वो कागजों में ही रेंगता रहा सारा कार्यक्रम। और ये चर्चा होने लगी कि सरकार इस प्रोजेक्ट को बनाएगी भी या नहीं, पूरा करेगी भी कि नहीं करेगी। ऐसे में पिछले दिनों से सोशल मीडिया पे ये चर्चा शुरू हो गई कि इस प्रोजेक्ट को ही रद्द कर दिया गया है, क्योंकि उन्होंने जींद उपचुनाव में फोगाट परिवार ने दिग्विजय सिंह चौटाला के लिए प्रचार किया है, जिसे देखते हुए सरकार ने ये प्रोजेक्ट वापस ले लिया है। लेकिन आज Anil Vij ने ये स्पष्ट कर दिया है कि ये प्रोजेक्ट बनेगा और पंचायत पहले ही 10 एकड़ जगह इसके लिए दे चुकी है। ये अच्छी खबर है खिलाड़ियों के लिए और उन लोगों के लिए जो इस तरह का संदेश देने की कोशिश कर रहे थे कि राजनीतिक तौर पर किसी तरह का दंड बलाली गांव को दिया जा रहा है, चरखी दादरी जिला को दिया जा रहा है। सरकार ने स्पष्ट कर दिया है और ये अच्छी खबर लेकर हम आपके पास आए हैं कि वो स्टेडियम भी बनेगा। मंत्री जी कह रहे हैं 30 लाख रिलीज हो चुके हैं, 1,47,000 रुपये भी रिलीज करने जा रहे हैं। साथियों, साफ खबरें, सच्ची खबरें, अच्छी खबरें लेकर हम आपके पास आते रहेंगे। आप हमारे साथ जुड़ जाइए पक्के तौर पर। हमारे इस चैनल mlg.com को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमें लाइक कर लीजिए फेसबुक पर और हमें फॉलो कर लीजिए ट्विटर पर। मिलते रहेंगे। धन्यवाद।